हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel DSaraswatiAcademy में। It's me ashish raut, और आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे और आपकी पढ़ाई भी अच्छी चल रही होगी। मैं यही हमेशा विश करता हूँ कि आप लोगों की पढ़ाई हमेशा अच्छी चलती रहे। तो दोस्तों, आज का जो टॉपिक है उसके बारे में आपने थंबनेल से तो जान ही लिया होगा कि jharkhand board का जो 2022 का exam होने वाला है उसके लिए syllabus को घटाया गया है, वो भी 25%। तो उसके बारे में और डिटेल्स मैं बताऊंगा, तो वीडियो में एंड तक बने रहें। अगर आप चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि मेरे चैनल पे जितने भी वीडियोस आएँ सबसे पहले वो आप तक पहुँचे। तो दोस्तों, कुछ दिन पहले जो कि बैठक हुई थी JAC में, jharkhand board के जो, अ, council जो है रांची में, वहाँ पे बैठक हुई थी जिसमें पहली से बारहवीं तक के बच्चों के लिए 25% उनके syllabus को कम किया गया है। जैसा कि आप सबको तो पता ही होगा, इस साल स्कूल तो खुला नहीं था, अब धीरे-धीरे खुल रहे हैं, तो उस वजह से syllabus को 25% कम किया गया है पहली से बारहवीं तक सारे क्लास के बच्चों के लिए। तो आइए फ्रेंड्स, जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया है उसको मैं पढ़ के आपको समझाता हूँ। पहली से बारहवीं तक 25% syllabus घटेगा। राज्य के सरकारी स्कूलों में इस साल भी syllabus में कटौती होगी। पहली से परीक्षा बारहवीं तक के syllabus में इस साल 25% तक कटौती होगी। अगस्त के अंत तक संशोधित syllabus जारी हो सकता है। इसके आधार पर 2022 में मैट्रिक और इंटर की परीक्षाएं होंगी। इसके लिए स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग ने तैयारी शुरू कर दी है। इसी हफ्ते बनेगी टीम। syllabus में कटौती के लिए इसी हफ्ते विशेषज्ञों की टीम बनेगी और संशोधन का काम पूरा किया जाएगा। कोरोना के चलते सरकार ने पाठ्यक्रम कटौती का निर्णय लिया है। अलग-अलग टीम विभाग पहली से आठवीं और नौवीं से बारहवीं के लिए अलग-अलग टीम गठित करेगी। यह टीम पिछली बार के संशोधन का अध्ययन कर इस बार भी कटौती करेगी। दोहराव वाले चैप्टर हटेंगे। बताया जाता है कि जिस चैप्टर को छात्र पिछली कक्षा में पढ़ चुके हैं उसमें कटौती होगी। साथ ही गैर जरूरी अध्याय भी हटेंगे। hindi, अंग्रेजी समेत कई विषयों के अध्याय कम होंगे। पिछली बार 40% कटौती। कोरोना के चलते सरकार ने पिछले साल भी syllabus में 40% की कटौती की थी। इसी आधार पर मैट्रिक और इंटर की परीक्षा होनी थी। हालांकि कोरोना की दूसरी लहर के चलते इस साल मैट्रिक व इंटर की परीक्षाएं ही नहीं हो सकी थी। बाद में पिछले रिजल्ट के आधार पर नतीजे जारी हुए थे।
पहली से बारहवीं कक्षा तक के syllabus में कटौती होगी। इस बार के 25 प्रतिशत की कटौती होगी। इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। डॉक्टर शैलेश कुमार चौरसिया, राज्य परियोजना निर्देशक, JEPC। तो दोस्तों, आपने देखा कि पिछले साल 40 प्रतिशत की कटौती तो हुई थी, पर कोरोना के दूसरे लहर के चलते exam नहीं हो पाया था। पर इस बार दोस्तों डेफिनेटली exam होगा और 25 प्रतिशत जो syllabus को हटाया जाएगा उसके साथ ही exam भी होगा इस बार। ये आप श्योर रहो इस बार कि exam होना ही होना है। और दूसरी बात दोस्तों, अभी इसका syllabus जारी नहीं किया गया है। जैसे ही जारी किया जाएगा मैं अपने यूट्यूब चैनल पे उसके एक अलग से वीडियो बना के डाल दूंगा। आप लोगों को परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। हम मेरे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, आपको सारे डिटेल्स मिल जाएंगी यहाँ पे। तो दोस्तों इसी के साथ तो दोस्तों आपने जाना कि इस बार jharkhand board का exam कैसे होने वाला है, कितने परसेंट syllabus की कटौती होगी, ये आपने जाना। और, और भी एजुकेशनल वीडियोस की जानकारी के लिए, पढ़ाई से संबंधित वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। Thank you so much, thanks for watching.